आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे चैनल मेवाती दवा खाना में आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि जिन लोगों में सेक्स टाइम नहीं लगता है जल्दी दिश्चार्ज हो जाते हैं या सेक्स पावर नहीं है तो उनको किस तरीके से आप अपने ये दोनों काम को बढ़ा सकते हैं इसके लिए आपको सिर्फ दो ही चीज लगेंगी एक ये दूद का पाकिट एक चमच की ज़रत पड़ेगी और एक ये दवाई ये दवाई कौन सी है इसके तो मैं आप लोगों को बताऊंगा सबसे लास्ट में ये आपको कहां से मिलेगी और कैसे लेनी है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक भी मिल जाएगा लेकिन पहले चलिए हम आपको दिखाते हैं कि इसको कैसे इस्तेमाल करना है और कैसे बनाना है इस दवाई को बनाने के लिए आपको जो दूद चाहिए वो आपका घर का हो तो बहुत ही अच्छा है गाए का हो या भैस का किसी का भी हो वो कोई भी मेटर नहीं करता है इसको आपको रेगुलरी कम से कम 60 दिन या 90 दिन तक करना होगा इससे आपका टाइमिंग 15 से 20 मिनट 100% गारंटी के साथ आ जाएगा और पावर भी जबर जस्त हो जाएगा अगर आप एक बार करते हैं और ठक जाते हैं तो आप 4 बार करने के बाद भी नहीं ठकेंगे तो और को जाणकारि के जानने से पहले हम आपको इसको बनाके दिखाते हैं यहां हमने एक बरतन लिया है और आप घैस चालू करके इसमें दूद डालेंगे पहले यहां यहां हम आप लाइब दीख रहे हैं तो यहां हम दूद इसमें डाल रहे हैं यह आधा लेटर दूद होता है आधा लेटर दूद भी नहीं है तो आपके पास कम से कम 400 ग्राम तो हो लेकिन आधा लेटर ले ले ज्यादा बहतर रहेगा तो यह दूद को अच्छी तरीके से यह पूरा डाल दिया है और अभी इसको आपको थोड़ा गरम होने देना है फिर डालेंगे यह दवा देखे जो चम्मच हमने आप लोगों को बताए थी वो क्या काम आएगा आपको चीनी या जिसको सक्कर भी बोलते हैं इसमें आपको अपने सवा दिनुसार दो चम्मच नहीं तो तीन चम्मच हम एक तीन चम्मच डालेंगे मुझे दूद जो है फीका जादा अच्छा नही इस वज़े से मैं थोड़ा इसमें मीठा डाल रहा है अगर आप फीका पी सकते हैं तो फीका नहीं तो मीठा भी पी सकते हैं बाकी जो अब यह दवा है इसको भी हम डालेंगे लेकिन पहले दूद को थोड़ा और गरम होने देते हैं थोड़ा उबलने देते हैं तो इसको आपको इतना ही रखना है एक बार मैं इसको आप थोड़ा ऐसे हिला के दिखाता हूं हाँ तो थोड़ा ही बाकी है पूरा गाड़ी हो गया है इतना गाड़ी यानि इतना इसको आपको जला लेना है अब यह इतना ही काफी है बैस अभी हम गेस को कर देते हैं यहां से बंद अ अभी इसको हम थोड़ा ठंडा होने देंगे और फिर इसको हम खाएंगे ये आप खाना खाने के बाद दिन में एक बार तो करना ही करना है 100% आपका जो टाइम है वो 15-20 आजाएगा गरंटी के साथ मैं कह रहा हूँ लेकिन आपको इसको 60 दिन या 90 दिन तक करना पड़ेगा और अगर नसों में कमजूरी है यानि नसों में धीलापन है तो उसके लिए भी मैं आपको एक अगली वीडियो में ट्रिक बताऊंगा इसी के साथ ही तो बने रहें और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें एक बार इस नस्के को आप जरूर आजमाए 100% आपको इसका रेजल्ट देखने को मिलेगा गारंटी के साथ क्योंकि इस नस्के को मैं खुद लगबगा भी मैं आपको बताऊं तो कम से कम 180 दिन मुझे इसको कंटेनियों खाते-खाते हो गए और इसमें आपका कोई वो भी नहीं है कोई भी इसका साइड इफेक्ट नहीं है बस यह दवा है मैंने आपको बता दिया है कि यह दवा आपको लगबग सास से साड़ सास रूपे की मिलेगी इसको हमारे मेवात में एक बहुत ही फैमस डॉक्टर है क्योंकि मैं किसी का इसमें रिव्यू नहीं कर रहा हूँ तो इसलिए उसका नाम नहीं बता रहा हूँ लेकिन वीडियो में उसका डिस्क्रिप्शन में वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिलेगा वहां से आप जाकर इसको खरीद सकते हैं यह लगबग आपको मैंने आपको बताया पान सो निन्यानवे चैस सो निन्यानवे का पड़ेगा और डिलीवरी चार्ज लगेगा अलग से